हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप लोग? आप सबका स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग AJ vlogs में। तो दोस्तों, इसके सेंसर के बारे में मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। ये new Ertiga ZXi है, सेकंड टॉप वेरिएंट। तो इधर आओ दोस्तों, ये रही इसकी चाबी, ये रही इसकी चाबी। ये मैंने गाड़ी लॉक कर दिया। ये दोस्तों इसकी चाबी गाड़ी के ऊपर मैंने रख दी, गाड़ी लॉक है। अब इसके सेंसर के बारे में मैं आपको बताता हूँ, क्या आप के गाड़ी में भी दोस्तों इसमें अलार्म सेंसर्स होते हैं जो कि अंदर से सेटिंग के दौरान ऑन किए जाते हैं। जब गाड़ी नई आती है तो वो ऑफ रहते हैं। तो अगर आपको जानकारी नहीं है उन सेंसर के बारे में तो आप हमसे जुड़िए, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों मैं अब आप लोगों को दिखाऊंगा कि वो सेंसर कैसे काम करते हैं। तो जस्ट अ सेकंड, ये देखिए दोस्तों, दोस्तों सपोज दैट मैं आगे अगर यहाँ पर भी टच करता हूँ, जैसा आप लोग सुन पा रहे होंगे, अगर सपोज दैट कोई इधर भी आके आपकी गाड़ी को टच करता है या कुछ छेड़खानी करता है आपकी गाड़ी के साथ, तो इसी तरह का अलार्म आपकी गाड़ी में बजने लगेगा। दोस्तों देख लीजिए, चाबी मैंने यहाँ पे रखी है, चाबी से मैंने कुछ नहीं किया है। ये दोस्तों चाबी है। तो अगर आप लोगों को इन सेंसर के बारे में जानकारी नहीं है और अगर आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों इस गाड़ी को जब आप लॉक करके कहीं भी जाएंगे, सपोज दैट कोई छेड़खानी करता है, कोई आपकी गाड़ी को टायर को ऐसे ऐसे करता है, ये जैसा आप सुन पा रहे होंगे, कोई भी छेड़खानी करता है, सपोज दैट यहाँ पर भी टच करता है, अगर कुछ करता है तो इसी तरह से आवाज़ आने लगेगी। या तो अगर कोई ज़्यादा तेज़ी से करता है सपोज दैट ऐसे, तो गाड़ी से नहीं आती। तो फ्रेंड्स ये जो सेंसर है ये कहाँ से ऑन होते हैं, ये मैंने लॉक खोला, अब ये मैं गाड़ी के अंदर गया हूँ। दोस्तों इन सेंसर के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए कि ये सेंसर कैसे एक्टिवेट होते हैं गाड़ी में, अगर आप नई गाड़ी लिए हैं या फिर लेने वाले हैं तो ज़रूर। अब मैं इसका इग्निशन ऑन करता हूँ, आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड जस्ट। तो दोस्तों इग्निशन ऑन करने के बाद ये जो एक बटन होती है यहाँ पे, इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखेंगे आप, जस्ट सेकंड, ये देखिए, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कैमरा मेरे फ़ोन का थोड़ा सा वीक है दोस्तों, इसलिए मैं ज़्यादा अच्छे से आप लोगों को, ये देखिए दोस्तों, ये बैक का ऑप्शन आ रहा है एक, एक इसके नीचे ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये जो बटन है इसको आप इधर साइड करेंगे, क्लॉकवाइज करेंगे तो ये नीचे आएगा, जिसमें डिस्टेंस के बारे में लिखा है, फ्यूल इकोनॉमी है, लैंग्वेज है, फ्यूल रीसेट करना है, टेम्परेचर की जानकारी चाहिए आपको, सेट सेंसर। जब दोस्तों आप सेट सेंसर पे आएँ तो यहाँ पे ये जो बटन है इसको ऐसे क्लिक करिए, अंदर खुल जाएगा। अब आप देखिए यहाँ पे सेंसर पे है नॉर्मल मोड। दोस्तों अगर नॉर्मल मोड में रखते हैं आप लोग तो जो पीछे के सेंसर्स हैं वो नॉर्मल तरीके से काम करेंगे। अगर आप ट्रेलर मोड पे रखते हो, ये देखिए दोस्तों सक्सेसफुल हो गया। अगर आप ट्रेलर मोड पे रखते हैं तो सेंसर, मतलब कहने का ये है कि उस तरीके से नॉर्मल तरीके से काम नहीं करेंगे। ट्रेलर मोड पे आपके सेंसर इसी तरह एक्टिवेट हो जाएंगे और इसी तरीके से सेंसर आपके काम करेंगे। जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, सेट सेंसर पे मैंने क्लिक किया था, फिर से मैं प्रेस करके आपको एक बार और जानकारी देता हूँ। ये मैंने क्लिक किया, ये खुला, ये नॉर्मल मोड पे मैंने रखा हुआ है। ट्रेलर मोड का मतलब ये होता है कि जैसे गाड़ी सपोज that आप बैक कर रहे हैं तो अगर ट्रेलर मोड पे है तो दो तीन फीट पहले से ही गाड़ी में बीप का जो बजता है अलार्म वो बजने लगेगा। और नॉर्मल मोड में है तो नॉर्मल तरीके से जिस तरह वर्क करता है तो उसको मैंने नॉर्मल पे रखा है। अब मैं आपको बताता हूँ उसी सेंसर के बारे में जो गाड़ी कहीं पार्किंग में आप खड़ी करके गए हैं और कोई आपकी गाड़ी के साथ छेड़खानी अगर कर रहा है तो सेंसर कहाँ से होगा। तो ये सेट सेंसर हुआ दोस्तों। नीचे ये क्लॉक है, सेटिंग है, ये डोर लॉक है, ये लाइट का है जो गाड़ी का सामने का ये जो डैशबोर्ड में आपको दिख रही है जो लाइटिंग, ये आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से। इसके बारे में भी मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। और ये है दोस्तों एंटी थेफ्ट, तो इसमें आप लोग प्रेस करिए, ये दोस्तों यहाँ से ऐसे ये खुल गया सेंसर। दोस्तों यहाँ पे शॉक सेंसर का ऑप्शन दिया हुआ है, ये शॉक सेंसर, इसमें आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों, ये देखिए मेरे में ऑन है। तो यहाँ से अगर ऑफ कर देंगे, ये सक्सेसफुली ऑफ हो गया। तो बाहर जिस तरह अगर कोई आपकी गाड़ी के साथ छेड़खानी वगैरह कुछ भी करता है तो जो अलार्म बज रहा था अभी तक वो नहीं बजेगा। और इसी सेंसर को आप ओके करके फिर से अगर ऑन करते हैं ये, तो ये सेंसर एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों इन सेंसर के बारे में भी बहुत सारे वो हैं, जैसे शॉक सेंसर पार्किंग में किस तरह का काम करे, इसमें आप मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देखिए यस सेंस ऑफ, ये देखिए yes sense live fifteen, yes sense off है, यस सेंस सेंसर लिव वन है, यस सेंसर, इतने सारे दोस्तों सेंसर हैं, इतने सारे सेंसर हैं। तो मैंने दोस्तों एस सेंसर लिव फोर्टीन पे किया है। चारों कोनों पे अगर कोई छेड़खानी करता है तो ऑटोमेटिक अलार्म बजेगा। आप और किसी में अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। और शॉक सेंसर एफ है दोस्तों उसके नीचे, ये देखिए, ये देखिए इसमें भी मैंने लिव शायद इसमें यस सेंस लिव नाइन पे मैंने क्लिक किया है। आप अगर चाहें तो लिव टेन पे भी कर सकते हैं क्लिक, कोई इशू वाली बात नहीं है। तो ये है दोस्तों गाड़ी के सेंसर के बारे में जानकारी। और अगर इससे रिलेटेड कोई जानकारी आपको चाहिए दोस्तों, क्योंकि मैं करीबन छः से आठ महीने हो गए हमको गाड़ी लिए हुए, तो लगभग लगभग इसके बारे में जानकारी हो गई है अपने को कि सेंसर कैसे काम करते हैं, क्या-क्या फीचर्स है गाड़ी पे। तो दोस्तों धीरे-धीरे करके मैं हर चीज़ के बारे में आपको जानकारी दूंगा। अगर आपको चाहिए गाड़ी के बारे में तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। कितना ये एवरेज देती है, क्या माइलेज है गाड़ी का, चलने में कैसी है, गियर कैसे हैं इसके, साउंड सिस्टम कैसा है गाड़ी का, हर चीज़ के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी दोस्तों। सो धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही दया दृष्टि बनाए रखिए। नमस्कार।